Hello friends, good evening all of you. And दोस्तों आज एक लेटेस्ट अपडेट्स के साथ में है। कुछ कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर खुशखबरी है तो कुछ कैंडिडेट्स के लिए यहाँ बैड न्यूज़ है गाइस। सो आप वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहना फ्रेंड्स, और मैं आपको बताऊंगा कि कौन से कैंडिडेट्स हैं उनके लिए खुशखबरी है और कौन से कैंडिडेट्स के लिए वो बैड न्यूज़ है। और गाइस यहाँ पर Mp CHO का जो लेटेस्ट अपडेट्स है वो बहुत ही अच्छा है वैसे देखा जाए तो, लेकिन कुछ जो फोर्थ ईयर जो परस्यूइंग थी जिनकी बीएससी नर्सिंग या जीएनएम का फाइनल ईयर जिनका परस्यूइंग था या बीएमएस का फाइनल ईयर परस्यूइंग था, उन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर थोड़ी बैड न्यूज़ हो सकती है। अदरवाइज आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है ये। सो चलिए गाइस, ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलना। और अभी तक आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर ले, यूजर नेम है डी के सोनवाल ट्वेंटी थ्री। सो चलिए गाइस हम यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। ये लेटेस्ट अपडेट्स है वो एम पी एन एच एम से है। ये सी एच ओ की जो वैकेंसी थी, सी एच ओ रिक्रूटमेंट था एम पी एन एच एम का, उसके रिगार्डिंग ये लेटेस्ट अपडेट्स है। आप यहाँ देख सकते हो। Official notification यहाँ मैंने डाउनलोड किया हुआ है, आप डेट देख सकते हो, 19 फरवरी 2021 का ये लेटेस्ट अपडेट्स है। यहाँ पर आपसे उस टाइम फॉर्म मांगे गए थे, 1680 पोस्ट सी सी एच के लिए थी एंड 1890 पोस्ट थी वो सी एच ओ डायरेक्ट थी। ओके गाइस, सो अभी इसके रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं क्या चेंजेज हुए हैं, क्या लेटेस्ट अपडेट्स है और क्या बिग अपडेट्स है यहाँ पर। ओके, तो जो आपकी 1890 पोस्ट थी जो डायरेक्ट सी एच ओ के लिए आपसे फॉर्म मांगे गए थे, direct recruitment for C H O, okay, तो वो यहाँ पर Cancelled कर दी गई हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं सही बता रहा हूँ आपको, ये कैंसिल कर दी गई हैं। जो ये कैंडिडेट्स फॉर्म भर चुके थे, जो फाइनल ईयर या जिनके पास सी सी एस सर्टिफिकेट ऑलरेडी था, उन्होंने क्या किया था कि डायरेक्ट सी एच ओ ज्वाइन करने के लिए ये मतलब डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए उन्होंने फॉर्म अप्लाई किया था। तो उन कैंडिडेट्स के लिए बैड न्यूज़ है, आपके जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो गए हैं। आपका वैसे कोई ज़्यादा लॉस नहीं हुआ है क्योंकि यहाँ पर किसी प्रकार का एप्लीकेशन जो चार्ज है वो आपसे नहीं लिया गया था। ओनली आपके जो फॉर्म सबमिट करने का, जो फिल करने का चार्ज लगा था ई मित्र का या साइबर कैफ़े पे, किसी का फिफ्टी रुपीज़ या सिक्सटी रुपीज़ या सेवेंटी रुपीज़, वो आपका यहाँ पर लॉस हुआ है गाइज। ओके, सो आप ज़्यादा टेंशन ना लें। आप फिर से यदि आप फाइनल कर चुके हो बीएससी नर्सिंग, जीएनएम या फिर बीएमएस, तो आप फिर से सीसीएच के लिए अप्लाई कर दो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है गाइज। क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी का जो लास्ट डेट था जो फॉर्म भरने का, उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। मैं आपको पूरा डिटेल से समझाऊंगा यहाँ पर और कैसे कैसे वैकेंसीज को मतलब इंटीग्रेट किया गया है फिर से। ओके, क्योंकि ये वैकेंसी कैंसिल हो गई, बाकी 1680 पहले थी, अब फिर से न्यू वैकेंसी बना दी उन्होंने 2850, मतलब 2850। अब इनको कैसे क्लासीफाई किया गया अकॉर्डिंग टू रिजर्वेशन रोस्टर वगैरह जो भी है, और किस प्रकार इंटीग्रेट किया है इन वैकेंसीज को। ओके, तो आप यहाँ देख सकते हो टोटल वैकेंसी हो गई अभी यहाँ 2850। ओके गाइज, कितनी? 2850। सेकंड थिंग यहाँ पर आती है कि ये इनको तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया वैकेंसीज को। ओके, कि फर्स्ट बैच आपका जो होगा, आपका जैसे एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगा, मीन्स यहाँ पर अप्रैल दिया हुआ है तो आपका फाइनली एग्जाम करा दिया जाएगा मार्च के अंदर। ओके, तो आपका अप्रैल से आपका एक बैच स्टार्ट हो जाएगा जिसमें पाँच सौ पचासी कैंडिडेट, मतलब 585 कैंडिडेट्स का बैच स्टार्ट कर दिया जाएगा। किसके लिए? सी सी एच के लिए गाइज। ओके, सी सी एच के लिए। देन उसके बाद में आपका जुलाई में बैच स्टार्ट होगा एक, जिसमें 1680 कैंडिडेट्स के लिए किया जाएगा। एंड फाइनली फिर एक और बैच स्टार्ट होगा आपका सी सी एच के लिए, वो होगा अक्टूबर 2021 में। और पोस्ट आप यहाँ देख सकते हो पर बैच, फर्स्ट बैच में आपको मैंने बता दिया, सेकंड में बता दिया, थर्ड में बता दिया, टोटल पोस्ट हो गई आपकी 2850। सेकंड बात आती है यहाँ पर कि आपकी जो वैकेंसी है उनको रिजर्वेशन रोस्टर के अकॉर्डिंग कैसे क्लासीफाई किया गया है। ओके, तो आप देख सकते हो अनरिजर्व्ड की यहाँ पर टोटल पोस्ट है वो अनरिजर्व्ड की यहाँ आप देख सकते हो पूरी, मतलब 513 है वो ओपन है, मीन्स मेल के लिए है, एंड दो सौ सत्तावन है वो फीमेल के लिए रिजर्व्ड है। ओके, देन यहाँ पर अनरिजर्व ई डब्ल्यू एस आप देख सकते हो 10% रिजर्व की गई है यहाँ पर, तो मेल की है वो 190 है एंड फीमेल की है वो 94 है। तो इस प्रकार आपकी कैटेगरी वाइज सारी वैकेंसी यहाँ पर अकॉर्डिंग टू रिजर्वेशन रोस्टर आपकी क्लासीफाई कर दी गई है गाइज। ओके, नोट में यहाँ पर कुछ खास नहीं है, ये 13% जो वैकेंसी है वो रिजर्व रखी गई हैं, allotted after decision of honourable high court. High court का डिसीजन आ जाएगा उसके बाद में आपकी वैकेंसीज ये 13% है वो अलॉट कर दी जाएंगी। ओके, बाकी सिक्सटी सेवन परसेंट हैं वो आपके फीमेल मेल की है सॉरी, एंड 33% है वो यहाँ पर फीमेल के लिए रिजर्व्ड है। ओके, बाकी ये 67 में से जो 13% रिजर्व रखी हैं वैकेंसी, ओके, तो वो 13% vacancy after honourable court decision then should be allotted. Okay, next यहाँ पर हम बात करें कि एसेंशियल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है अब जो न्यू रिक्रूटमेंट है उसका। तो यहाँ पर या तो आप सक्सेसफुली पास्ट बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बीएससी नर्सिंग या फिर जीएनएम कैंडिडेट्स या फिर बीएमएस कैंडिडेट, आपके रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुके हैं, चाहे आपने जीएनएम किया है, चाहे बीएससी नर्सिंग किया है, चाहे पोस्ट बीएससी किया है, आपका 19 फरवरी 2021 से पहले पहले आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है, तभी आप अप्लाई यहाँ कर सकते हो। Okay guys, then eligible candidate shall be mandatory required to upload valid registration certificate of application. Okay, nursing candidate pursuing final year of BSc nursing and post basic BSc nursing BMS और whose internship is not completed as on nineteen February 2021 shall not be eligible. इससे पहले यदि आपके रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं आया तो आप एलिजिबल नहीं होगा। इस फिर से आप ये पॉइंट नोट कर सकते हो, काफ़ी बड़ा अपडेट है यहाँ पर। एंड आपके जो फॉर्म की लास्ट डेट है उसको यहाँ पर एक्सटेंड कर दिया गया है, क्योंकि ये पोर्टल 2-3 दिन पहले ही बंद कर दिया गया था, इस वजह से कि जो सीएचओ की डायरेक्ट रिक्रूटमेंट थी उसको कैंसिल किया गया था, इसलिए इस पोर्टल को बंद कर दिया गया था पहले से ही। और अभी यहाँ पर जो न्यू डेट है फॉर्म भरने की, जो लास्ट डेट है अभी, वो आप देख सकते हो। Receipt of online application has been extended till 11:59 PM on February two twenty eight two thousand twenty one. Means आप मिड नाइट 28 फरवरी तक आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हो गाइज। और ये चीज़ अभी तक आपको किसी वीडियो में नहीं बताया होगा, किसी यूट्यूबर ने नहीं बताया होगा कि जिन कैंडिडेट्स ने पहले सीसीएच के लिए फॉर्म भरे थे उनको क्या यहाँ पर चेंजेस करने हैं या नहीं करने हैं। तो गाइस जिन्होंने पहले से सीसीएच के लिए अप्लाई किया था वो डोंट वरी रहे, आपको कुछ भी करने की यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है। आपका फॉर्म पहले से ही सही दिशा में जा चुका है, तो आप हैप्पी रहें। सिर्फ प्रॉब्लम यहाँ हुई है, जो बैड न्यूज़ थी वो सिर्फ परसुइंग जो कैंडिडेट्स थे उनके लिए है। बाकी जो कैंडिडेट्स जिनके पास पहले से सीसीएच था, ओके, जिनके पास पहले से सीसीएच था उन्होंने सीएचओ के लिए अप्लाई किया, सीएचओ के लिए डायरेक्ट अप्लाई किया, उनके कुछ पैसों का लॉस हो गया है फिफ्टी टू हंड्रेड रुपीज़ के अप्रॉक्स, तो वो फिर से फॉर्म अप्लाई कर दें सीसीएच के लिए, डोंट वरी, उनको फिर से पोस्टिंग एज ए सीएचओ दे दी जाएगी, आपकी ट्रेनिंग नहीं कराई जाएगी फिर से। Okay guys, so all India candidates यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये बात मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में ही बता दी और आप सबको पता ही है वो सारी चीज़ें। और आप फिर से ये चीज़ नोट कर लोगे, C H O direct recruitment are hereby cancelled. Okay, आपको फिर से फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा यदि आपने सी सी ए, आपके पास सी सी एच है और आपने डायरेक्ट सी एच ओ के लिए अप्लाई कर दिया था पहले, तो आपको फिर से फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा सी सी एच के लिए। ये था सबसे बड़ा लेटेस्ट अपडेट्स गाइस आज का। So thanks for watching this video guys, फिर मिलेंगे किसी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स में। आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें गाइस, ज़रूर से फॉलो करें मुझे। यूज़र नेम डी के सोनवाल 23 है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।